हेलो स्टुडेंट्स स्टुडेंट्स जैसे कि मैंने आप सभी लोगों से बादा किया था कि मैं नीट 2020 के लिए फिजिकल केमिस्टी का कम्प्लीट कोर्स लेकर आ रहा हूँ जो कि आपके लिए फ्री आप कॉस्ट रहने वाला है तो उसमें हम को अनकाइडमी पर जाना होगा वहां आपको रेजिस्ट्रेशन इसके लिए कराने होंगे तो क्या रेजिस्ट्रेशन का प्रोसेस है पूरा मैं इस वीडियो में एक्स्प्लेंट कर रहा हूं उसी तरहीं से आप जाकर वहां फॉलू करिए और यही स्टेप आप रेजिस्टेशन फ्री आप करा रा कर वायें अनकाइडमी प्लास पर आको आँए के आप आएंगे तो आप को अएगएंगे ऍैस्पलक प्लस फोर फॉर हूं जैसे एप यहां पर क्लिक करना है जैसे इहांप क्लिक करेंग किलिक करने के बाद इस तरीके से जो free academy की plus classes हैं वो आपके सामने आ जाएंगी इसको आपको स्क्रोल करना है जैसे आप स्क्रोल करेंगे वैसे ही मेरे classes जो है वो आपको दिखाई देने लगेंगी यह जो classes है आपकी start होने जा रही है 21 October से ठीक है न तो आप यह जो है registration यहापर करा सकते हैं दो class मेरी 21 October को रहने वाली है और दो ही classes मेरी यहाँ पर जो है वो 22 October को रहने वाली है दो classes मेरी 23 October को रहने वाली है तो ये लगातर classes आपके होने वाली है और इन सभी classes के थुरू हम यहाँ पर volumetric को complete करेंगे साथ ही आपकी जितने भी basic concept है उनको clear करेंगे और electrolysis जो electro chemistry का पाथ है उसको भी मैं आपको यहाँ पर खतम करा दूँगा आपको करना क्या है एक किसी एक class पर जब आप click करेंगे तो ऐसे आपके सामने इंटरफेस आएगा इस पर enroll करने को आपको दिया है इस पर आपको click करना है आपका registration हो जाएगा और उसके बाद फिर आपको सीधे class वाले दिन एक message आएगा उस message को देखते ही आपको उस दिन जिस समय पर जिस दिन class है उस समय पर आपको आगर class जोईन कर लेनी है ठीक है ना इस से related कोई और जानकारी आगर आपको चाहिए तो आप मुझे comment section में पूछ सकते हैं मिलते हैं next वीडियो में chemistry का complete slavus live classes के दूँ करने के लिए unacademy पर live classes करने के लिए आपको unacademy plus का subscription लेला होगा जब भी आप subscription ले तो मेरा referral code doctor slok use करना बिलकुल मत भूलेगा ये आपको 10% instant discount दिलाएगा अधिक जानकारी के लिए description में दिये गए link को follow करिए वहाँ से आपको complete जानकारी मिल जाएगी